ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। 16 अगस्त, सावन का आखिरी सोमवार। दोस्तों, बहुत ही अच्छा योग है और श्रावण मास में आप सभी जानते हैं कि अनेकों व्रत त्योहार ऐसे आते हैं जिनका विशेष महत्व है। मंगला गौरी व्रत हुआ, तीजों का व्रत हुआ, रक्षाबंधन हुआ, सभी तीजों का, सभी त्योहारों का अपना अपना महत्व होता है। उसी प्रकार से श्रावण मास में जितने भी सोमवार आते हैं, सभी सोमवार का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति इस भगवान शिव की आराधना करते हैं, श्रावण मास के प्रत्येक सोमवार को शिवलिंग पर धतूरा अर्पण करते हैं तो पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। वहीं अगर शिव जी की कोई भी मनोकामना बोल करके पूजा की जाए, उनका अभिषेक किया जाए, बेलपत्र अर्पण किए जाए, तो वह सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। श्रावण मास में जितने भी सोमवार आते हैं, प्रत्येक सोमवार का विशेष महत्व और भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए। अगर कोई भी सोमवार आपका रह गया हो, आप नहीं कर पाए हो, तो लास्ट के सोमवार को आप जरूर उपाय करें। सभी राशि वाले, सभी व्यक्ति, स्त्री पुरुष, बच्चे, सभी जो है भगवान शिव की आराधना करें। वही जिनको संतान सुख नहीं मिला है, पुत्र प्राप्ति नहीं हो पाई है, तो वह भी शिव जी की पूजा जरूर करें, आराधना करें और शिवलिंग पर एक चीज चढ़ाएं। उसका आपको नियमित रूप से सेवन करना है करीबन पांच या दस दिन तक। अवश्य आपको संतान सुख मिलेगा, पुत्र का सुख मिलेगा। सर्वप्रथम सुबह उठते ही भगवान सूर्यदेव को अर्घ देना है स्नान के बाद में। फिर आपको भगवान शिव जी का पंचामृत से अभिषेक करना है। पंचामृत में दूध है, दही है, शहद है, घी है, शक्कर है, ये पांचों चीज मिक्स करके आपको भगवान शिव का अभिषेक करना है। भगवान शिव का अभिषेक करते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहेंगे या शिव गायत्री मंत्र का जाप करते रहेंगे। उसके बाद में आपको क्या करना है कि भगवान को आपको चंदन अर्पण करना है, पुष्प अर्पण करने हैं, चावल अर्पण करने हैं, भांग धतूरा अर्पण करने हैं। साथ ही आपको अर्पण करना है बेलपत्र। बेलपत्र जितना अर्पण करेंगे उतना ही अच्छा है। आप मनोकामना बोलते जाएं, ओम नमः शिवाय लिख करके बेलपत्र का पत्ता शिवलिंग पर अर्पण करते जाएं। आप अपने हिसाब से ग्यारह, इक्कीस, इकतीस जितने भी बेलपत्र चढ़ा सके उतने बेलपत्र ले लें। बेलपत्र पर आपको सफेद चंदन से ओम नमः शिवाय लिखना है, जिसका विशेष महत्व होता है। उसके बाद में एक बेलपत्र पर श्री राम लिख करके भी आप अर्पण करेंगे।
उसके बाद में आपको ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्राय प्रचोदयात, यह मंत्र बोलते हुए भगवान शिव जी के सामने नारियल अर्पण कर देंगे। इस नारियल का लास्ट के जब आपकी पूजा हो जाए, आप आरती कर लें, जाप पूरा हो जाए, उसके बाद में इसका प्रसाद भी आपको लेना है। एक चीज के साथ में जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, तो आप करीबन 10 ग्राम के करीबन शिवलिंगी के बीज ले लेंगे, 10 ग्राम के करीबन, और आपको एक रुद्राक्ष भी ले लेना है, पंचमुखी या छहमुखी रुद्राक्ष ले लेना है, और आपको एक पत्ते पर शिवलिंगी के बीज रख लेने हैं। साथ ही आपको क्या करना है कि एक जायफल भी शिवलिंग पर अर्पण कर देना है, पुत्र की मनोकामना बोल करके, और साथ ही शिवलिंग के बीज और नारियल ही अर्पण कर दें शिव गायत्री मंत्र बोलते हुए। उसके बाद में दो केले भी आप भगवान शिव जी को अर्पण करें। फिर आपको जाप करना है ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। इस मंत्र का आपको ज्यादा से ज्यादा जाप करना है। उसके बाद में भगवान शिव जी की आरती करनी है, सफेद मीठे या खीर का प्रसाद भगवान को अर्पण करना है। फिर आपको अपनी मनोकामना बोलते हुए शिवलिंगी के बीज, रुद्राक्ष और आपको नारियल और फल वापस ले लेना है, और फल आपको उसी दिन खा लेना है, नारियल भी खा लेना है, और शिवलिंगी के बीज आपको कम से कम 10 दिन तक या 5 दिन या 7 दिन तक लगातार सुबह के समय खाली पेट आपको गाय के दूध के साथ खाने हैं। अवश्य ही आपकी संतान के योग बनेंगे, संतान प्राप्ति का योग आपका बनेगा। तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओम नमः शिवाय।